हे गाइस, मैं हूं Suraj Kanyal और स्वागत करता हूं आपका hitechbharat इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस वीडियो में आप जानोगे कि आप कैसे MicrosoftSwiftKey Keyboard के अंदर आप अपना जो फ़ोटो है कैसे लगा सकते हैं कीपैड पे। जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर अभी जो है इस वक्त मेरे कीपैड पे कोई फ़ोटो वोटो नहीं है। जो मुझे फ़ोटो चाहिए वो मैं लगा सकता हूँ, पर इस वक्त नहीं है। मैं आपको अभी लगाना सिखाता हूँ कैसे लगा सकते हैं अपने कीबोर्ड पर, अपने कीपैड पर जो है खुद का फ़ोटो। जहाँ पर इसके ऊपर टैप करना है आपको इस एप्लीकेशन के ऊपर, ठीक है। एप्लीकेशन के ऊपर टैप करना है तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस चलाएगा, जहाँ पर आपको जो है ये जो थीम का ऑप्शन दिखते हैं उसके ऊपर टैप करना है। यहाँ पर आपको अनगिनत थीम्स देखने मिलेंगे। योर के ऑप्शन पर टैप करते हैं, यहाँ पर आपको फ़ोन के अंदर जो थीम्स है मतलब आपको डाउनलोड करने की जरूरत नहीं, पहले से होंगी बाय डिफ़ॉल्ट। आप में इसमें से कौन सा भी सिलेक्ट कर सकते हैं। जहाँ पर अगर आपको अपना फ़ोटो लगाना है अपने कीबोर्ड पे तो उसके लिए आपको यहाँ पर कस्टम का ऑप्शन दिखता है, उसके ऊपर आपको टैप करना है। यहाँ पर आपको स्टार्ट के ऑप्शन पर टैप करना है। यहाँ पर आपको Add Image का ऑप्शन दिखता है, उसके ऊपर टैप करना है और यहाँ से आपको जो है एक इमेज सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। यहाँ पर आपको जो है इमेजेस पे जाओगे तो आपके फ़ोन में जितने भी इमेजेस वाले फोल्डर होंगे सब आपको यहाँ पर देखने मिलेंगे। जहाँ पर एक फोल्डर पे जाइए और एक फोल्डर पे जाने के बाद यहाँ से आप जो है एक इमेज, इमेज जो है सिलेक्ट कर लिए, ठीक, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो है एक इमेज सिलेक्ट कर लेते हैं, लाइक हम जो है ये वाला इमेज सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इसको सेट कर दिया। यहाँ पर अगर आपको इसमें थोड़ी बहुत सेटिंग करनी है तो यहाँ से आप इसे सेटिंग भी कर सकते हैं, लाइक इसको डीम रखना है या कम ज़्यादा रखना है वो आप यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ से आप इसका जो है स्केल एडजस्ट कर सकते हैं, बड़ा छोटा करना है बड़ा छोटा आप इसे कर सकते हैं। यहाँ से आप इसे रिसाइज कर सकते हैं ऊपर नीचे, ठीक है। वो, वो चीज़ हम इससे भी कर सकते हैं, आपको उसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। यहाँ पर हम जो इसका ब्राइटनेस है ना वो एडजस्ट करना इंपॉर्टेंट है, जहाँ पर इसकी ब्राइटनेस हम इतनी रखते हैं। और यहाँ पर फिर जो है हम डन पे टैप करते हैं। डन पे टैप करने के बाद आपका कीपैड जो है कुछ आपको इस तरीके से दिखाई पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पर अगर आपको अपने इसमें चाहिए कि हाँ ऐसे ही रहना चाहिए तो सेव के ऑप्शन पे टैप करेंगे और सेव के ऑप्शन पे टैप करने के बाद जब आप कहीं भी जो है टाइप करने जाओगे तो आपके कीपैड पे आपकी जो फ़ोटो आपने लगाई है वो आपको दिखाई देगी। तो इस तरीके से आप अपनी कीपैड पे आपको जो फ़ोटो चाहिए वो लगा सकते हैं इस MicrosoftSwiftKey Keyboard के ज़रिए या फिर उस एप्लीकेशन के अंदर। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करेगा, नहीं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।